उपचुनाव के बाद अब नगरीय निकाय चुनाव को लेकर गहमा-गहमी शुरू हो गई है। लंबे समय से इंदौर नगर निगम पर काबिज BJP के हौसले उपचुनाव में मिली विराट जीत के बाद बुलंद हैं। बड़ी संख्या में युवा कार्यकर्ता अब निगम चुनाव में अपनी किस्मत आजमाने को लेकर बेताब नजर आ रहे हैं। MP News से खास बातचीत में BJP नगर अध्यक्ष गौरव रणदिवे ने निगम चुनाव में युवाओं को टिकट देने पर बड़ा बयान दिया है। देखिए खास रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश में हाल ही में उपचुनाव संपन्न हुए हैं, जिसमें कि BJP ने प्रचंड जीत दर्ज की है। इस जीत के बाद BJP कार्यकर्ताओं के हौसले सातवें आसमान पर हैं। अब कुछ ही दिनों बाद नगरीय निकाय चुनाव होने हैं। ऐसे में BJP और कांग्रेस दोनों ही पार्टियाँ तैयारियों में जुट गई हैं। इसी मसले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं BJP नगर अध्यक्ष गौरव रणदिवे जी। रणदिवे जी, क्या तैयारी चल रही है आपकी पार्टी की इस बार के नगरीय निकाय चुनाव को लेकर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अपने किए हुए कामों को लेके हमारे जनप्रतिनिधियों द्वारा लगातार नगर, अगर हम देखें कि इंदौर का कायाकल्प जब होना शुरू हुआ तो जब कैलाश विजयवर्गीय जी महापौर थे, उन्होंने पब्लिक प्राइवेट पार्टिसिपेशन लोगों को जोड़ते हुए इंदौर के चौराहों को बड़ा करना, इंदौर को सुंदरता की ओर ले जाना, फिर उसके बाद उमा शशि शर्मा जी ने, कृष्ण मुरारी मोघे जी ने, मालिनी भाभी ने, हमारे सारे जनप्रतिनिधियों ने, महापौर ने, महापौर परिषद ने इंदौर को पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज डेवलप किया, रोडें चौड़ी की, चौराहे चौड़े किए, अवैध जितने कब्जे थे वो हटाए। और आज आप देखेंगे कि हमारे लिए गर्व की बात है कि हम चौथी बार स्वच्छता में नंबर वन आए हैं। तो ये जो काम हमारे पूरे भारतीय जनता पार्टी के परिषद के कार्यकाल में हुए हैं, उसको लेके हम लोगों के बीच में जाएँगे और लोगों का जैसे पहले भी भरपूर आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को मिला है, वैसा ही आने वाले समय पे भी मिलेगा।
इस बार के नगरीय निकाय चुनाव में टिकट आवंटन को लेकर क्या मापदंड रहेंगे आपकी पार्टी के?
देखिए, अभी ऐसे कोई स्पेसिफाइड मापदंड तो तय नहीं है, मगर हाँ, निश्चित तौर पे जो जीतने वाले कैंडिडेट होंगे, जिन लोगों का जनता में प्रभाव होगा, जो लगातार लोगों से संगठन के माध्यम से लोगों के कार्य में जुटे होंगे, ऐसे अच्छे से अच्छे लोगों को हम मौका देने की पूरा प्रयत्न करेंगे।
इस बार के नगरीय निकाय चुनाव में क्या युवाओं को तरजीह दी जाएगी? और ऐसे कई पार्षद पुत्र भी हैं जो कि प्रोजेक्ट किए जा रहे हैं इस बार के चुनाव में, तो क्या उनको भी टिकट दिए जाएँगे?
देखिए, जो लोग योग्य होंगे, जिन लोगों जो भी संगठन तय करेगा सामूहिकता से निर्णय लेते हुए, जो योग्य लोग होंगे उनको अवसर देंगे हम लोग।
BJP नगर अध्यक्ष के पद पर आपको आसीन हुए काफ़ी समय बीत चुका है, ऐसे में अभी तक आपकी टीम का विस्तार नहीं हुआ है, कब तक आपकी टीम का विस्तार होगा?
देखिए, पहले तो अभी कुछ दो तीन दिनों में ही हमारी सभी मंडल कार्य समितियां बन के तैयार हो जाएँगी। उसके बाद फिर नगर की भी टीम को जल्दी से ही बना दिया जाएगा सबसे बात करके।
कांग्रेस का यह आरोप है कि इन दिनों जो इंदौर में माफिया की बड़ी कार्रवाई चल रही है उसमें बड़ी मछलियों पर हाथ नहीं दिया, दिया जा रहा है। कहीं ना कहीं जो राजनीतिक संरक्षण प्राप्त जो असामाजिक तत्व हैं उन पर इंदौर पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है, ऐसा कांग्रेस का आरोप है। क्या कहना है आपका?
कांग्रेस को तो ऐसी बातें कहना नहीं चाहिए, उन्हें इस तरह बात करने में शर्म आना चाहिए। जितने बड़े माफिया हैं, गुंडे हैं, वो कांग्रेस के शासन में ही पनपे हैं। कंप्यूटर बाबा को बचाने का काम कांग्रेस कर रही थी, कहीं गुंडों को संरक्षण देने का काम कांग्रेस कर रही थी। भारतीय जनता पार्टी तो जैसे सरकार में आई है तो गुंडे हो, माफिया हो, इस तरह का सिंडिकेट क्राइम करने वाले लोग हों, वो सब जेल के पीछे हैं और उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो रही है।
जी हाँ, निश्चित तौर पे तो ये थे BJP के नगर, नगर अध्यक्ष गौरव रणदिवे जी, जिनका साफ तौर पर मानना है कि इस बार के नगरीय निकाय चुनाव में BJP का पलड़ा ही भारी रहेगा और वो अपनी तैयारियों को लेकर भी काफ़ी आश्वस्त नजर आ रहे हैं। कैमरा पर्सन अरुण यादव के साथ युवराज सिंह पुरावत की रिपोर्ट, MP News, Indore.